नमस्कार, आप देख रहे हैं कच्चा चिट्ठा और मैं हूं आपके साथ राजप्रीत कौर। देश में एक बार फिर से सीएए यूसीसी को लेकर चर्चाएं तेज हो गई हैं, लेकिन कहानी में मोड़ तो उस वक्त आया जब मोदी सरकार के मंत्री ने ये ऐलान किया कि सात दिनों के अंदर सीएए पूरे देश में लागू हो जाएगा। फिर क्या था, विपक्ष से लेकर गलत खबरें फैलाने वाले लोगों की बयानबाजी तेज हो गई और गलत तरीके से खबरों को फैलाने भी शुरू हो चुका है। लेकिन ऐसे में सवाल है कि अगर सीएए लागू होता है तो फिर क्या कुछ बदलाव होंगे और कौन है वो मोदी सरकार के मंत्री जिन्होंने अपने बयान से तहलका मचा दिया है, इसी का पूरा कच्चा चिट्ठा खोलेंगे। सात दिनों में लागू होगा सीएए, यूसीसी को लेकर नया प्लान, मोदी के मंत्री के बयान से घमासान, विपक्ष ने बोला जमकर हमला। केंद्रीय मंत्री शांतनु ठाकुर ने अपने एक बयान से सियासी बवाल शुरू कर दिया है, जिसमें उन्होंने कहा कि मैं गारंटी देता हूं कि देश भर में सात दिनों के अंदर नागरिक संशोधन अधिनियम लागू हो जाएगा। दरअसल ठाकुर दक्षिण 24 परगना के काकद्वीप में एक रैली को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि पश्चिम बंगाल ही नहीं, देश भर में अगले सात दिनों के अंदर सीएए लागू हो जाएगा। ठाकुर बनगांव में भाजपा के सांसद हैं। इसे लेकर बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कहा कि भाजपा अब सीएए का शोर मचा रही है, ये उनकी राजनीति है। हमने सभी को नागरिकता दी है और जो लोग बॉर्डर इलाकों में रह रहे हैं उन्हें सब कुछ दिया जा रहा है। वे राज्य के नागरिक हैं, इसलिए उन्हें वोट डालने का अधिकार मिला हुआ है। इससे पहले कोलकाता में पिछले साल दिसंबर में एक रैली के दौरान गृह मंत्री अमित शाह ने भी कहा था कि सीएए को लागू होने से कोई नहीं रोक सकता। शाह ने घुसपैठ, भ्रष्टाचार, राजनीतिक हिंसा और तुष्टिकरण के मुद्दों पर ममता बनर्जी को घेरा था। उन्होंने लोगों से ममता सरकार को बंगाल से हटाने और 2026 विधानसभा चुनाव में भाजपा को चुनने का आग्रह किया था। शाह के बयान पर ममता ने कहा था कि वे लोगों को विभाजित करना चाहते हैं। पहले नागरिकता कार्ड जिला मजिस्ट्रेट की जिम्मेदारी थी, लेकिन अब केवल राजनीति के लिए छीन लिया गया है। वे इसे किसी को देना चाहते हैं और दूसरों को इससे वंचित करना चाहते हैं। अगर किसी समुदाय को नागरिकता मिल रही है तो दूसरे को भी मिलनी चाहिए। 11 दिसंबर 2019 को राज्यसभा में नागरिकता संशोधन विधेयक 2019 सीएबी के पक्ष में 125 और खिलाफ में 99 वोट पड़े थे। अगले दिन 12 दिसंबर 2019 को इसे राष्ट्रपति की मंजूरी मिल गई। देश भर में भारी विरोध के बीच बिल दोनों सदनों से पास होने के बाद कानून की शक्ल ले चुका था। इसे गृह मंत्री अमित शाह ने 9 दिसंबर को लोकसभा में पेश किया था।
2016 में नागरिकता संशोधन विधेयक 2016 सीएए पेश किया गया था। इसमें 1955 के कानून में कुछ बदलाव किया जाना था। ये बदलाव थे भारत के तीन मुस्लिम पड़ोसी देश बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान से आए गैर मुस्लिम शरणार्थियों को नागरिकता देना। 12 अगस्त 2016 को इसे संयुक्त संसदीय कमेटी के पास भेजा गया। कमेटी ने 7 जनवरी 2019 को रिपोर्ट सौंपी। लोकसभा में आने से पहले ही ये बिल विवाद में था, लेकिन जब ये कानून बन गया तो उसके बाद इसका विरोध और तेज हो गया। दिल्ली के कई इलाकों में प्रदर्शन हुए। 23 फरवरी 2020 की रात जफराबाद मेट्रो स्टेशन पर भीड़ के इकट्ठा होने के बाद भड़की हिंसा दंगों में तब्दील हो गई। सीएए बिल के संसद के दोनों सदनों से पास होने के बाद चार राज्य इसके विरोध में विधानसभा में प्रस्ताव पारित कर चुके हैं। सबसे पहले केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन ने दिसंबर 2019 में सीएए के खिलाफ प्रस्ताव पेश करते हुए कहा कि ये धर्मनिरपेक्ष नजरिए और देश के ताने बाने के खिलाफ है। इसमें नागरिकता देने से धर्म के आधार पर भेदभाव होगा। इसके बाद पंजाब और राजस्थान सरकार ने विधानसभा में सीएए के खिलाफ प्रस्ताव पारित किया। चौथा राज्य पश्चिम बंगाल था, जहां इस बिल के विरोध में प्रस्ताव पारित किया गया। पश्चिम बंगाल की सीएम ने कहा था, बंगाल में हम सीएए, एनआरपी और एनआरसी की अनुमति नहीं देंगे। बीते दिनों एक सरकारी अधिकारी ने बताया था कि तैयारियां पूरी हैं और सीएए को लोकसभा चुनाव से काफी पहले लागू कर दिया जाएगा। Citizenship Amendment Act यानी सीएए क्या है? इससे मुस्लिम क्यों डर रहे हैं? क्यों होता है विरोध प्रदर्शन और पिछले चार साल से ये ठंडे बस्ते में क्यों है? केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा ने रविवार 26 नवंबर को कहा था कि नागरिकता संशोधन अधिनियम यानी सीएए का फाइनल ड्राफ्ट अगले साल 30 मार्च तक तैयार होने की उम्मीद है। उत्तर प्रदेश से भाजपा सांसद ने नॉर्थ 24 परगना के ठाकुर नगर में मतुआ समुदाय को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान अजय ने कहा कि कोई भी मतुआ समुदाय से नागरिकता का अधिकार नहीं छीन सकता जो बांग्लादेश में धार्मिक उत्पीड़न के कारण भाग गए थे। वहीं दूसरी तरफ यूनिफॉर्म सिविल कोड यूसीसी का ड्राफ्ट तैयार करने के लिए गठित समिति अपनी रिपोर्ट आगामी 2 फरवरी को उत्तराखंड की धामी सरकार को सौंप देगी। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने जानकारी देते हुए बताया कि आगामी 2 फरवरी को समान नागरिक संहिता लागू करने के लिए बनाई गई कमेटी अपनी रिपोर्ट सरकार को सौंप देगी। धामी ने ट्वीट कर बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के एक भारत श्रेष्ठ भारत के विजन और चुनाव से पूर्व उत्तराखंड की द्वैतुल्य जनता के समक्ष रखे गए संकल्प एवं उनकी आकांक्षाओं के अनुरूप हमारी सरकार प्रदेश में समान नागरिक संहिता लागू करने हेतु सदैव प्रतिबद्ध रही है। यूनिफॉर्म सिविल कोड का मसौद तैयार करने के लिए बनी कमेटी 2 फरवरी को अपना ड्राफ्ट प्रदेश सरकार को सौंपेगी और हम आगामी विधानसभा सत्र में विधेयक लाकर समान नागरिक संहिता को प्रदेश में लागू करेंगे। यूसीसी के प्रति मुख्यमंत्री धामी की गंभीरता को इसी बात से समझा जा सकता है कि उन्होंने कैबिनेट के साथ 2 फरवरी को अयोध्या राम मंदिर के लिए प्रस्ताव दौरा रद्द कर दिया था। ड्राफ्ट कमेटी की रिपोर्ट मिलने के बाद सरकार इसे वित्त वित्त और न्याय विभाग के पास भेजेगा ताकि रिपोर्ट के हर पहलू पर विचार किया जा सके और इसके कानूनी पक्ष को समझने के लिए भी समय मिल सके। अब ऐसे में सवाल है कि अगर सात दिनों में सीएए लागू होता है तो क्या कुछ बदल जाएगा? इसको जानने से पहले आप समझिए कि सीएए क्या होता है। दरअसल Citizenship Amendment Act के लागू होने पर तीन पड़ोसी मुस्लिम बहुल्य देशों पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आए उन लोगों को भारत की नागरिकता मिल जाएगी जो दिसंबर 2014 तक किसी न किसी प्रताड़ना का शिकार होकर भारत आए। इनमें गैर मुस्लिम माइनॉरिटी, हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई शामिल हैं। नागरिकता संशोधन बिल पहली बार 2016 में लोकसभा में पेश किया गया था। यहां से तो ये पास हो गया था, लेकिन राज्यसभा में अटक गया था। बाद में इसे संसदीय समिति के पास भेजा गया और फिर 2019 का चुनाव आ गया। फिर से मोदी सरकार बनी। दिसंबर 2019 में इसे लोकसभा में दोबारा पेश किया गया। इस बार ये बिल लोकसभा और राज्यसभा दोनों जगह पास हो गया। 10 जनवरी 2020 को राष्ट्रपति की मंजूरी मिल गई थी, लेकिन उस समय कोरोना के कारण इसमें देरी हुई। मेघालय में वैसे तो गारो और जैंतिया जैसे ट्राइब मूल निवासी हैं, लेकिन अल्पसंख्यकों के आने के बाद वे पीछे रह गए। हर जगह माइनॉरिटी का दबदबा हो गया। इसी तरह त्रिपुरा में बोरोक समुदाय मूल निवासी है, लेकिन वहां भी बंगाली शरणार्थी भर चुके हैं। यहां तक कि सरकारी नौकरियों में बड़े पद भी उनके ही पास जा चुके हैं। अब अगर सीएए लागू होता है तो मूल निवासियों की बची कुची ताकत भी चली जाएगी। दूसरे देशों से आकर बसे हुए अल्पसंख्यक उनके संसाधनों पर कब्जा कर लेंगे। यही डर है जिसकी वजह से पूर्वोत्तर सीएए का भारी विरोध कर रहा है। असम में 20 लाख से ज्यादा हिंदू बांग्लादेशी अवैध रूप से निवास कर रहे हैं। ये दावा साल 2019 में वहां के स्थानीय संगठन कृषक मुक्ति संग्राम कमेटी ने किया था। यही हालात बाकी राज्यों के भी हैं। विपक्ष का कहना है कि इस कानून के जरिए खास तौर पर मुस्लिम समुदाय को निशाना बनाया जा रहा है। वे जानबूझकर अवैध घोषित किया जा सकता है। वहीं बिना वैध दस्तावेजों के भी बाकियों को जगह मिल सकती है। विपक्ष का तर्क है कि ये संविधान के अनुच्छेद 14 का उल्लंघन है, जो समानता के अधिकार की बात करता है। हालाँकि पूर्वोत्तर के पास अलग वजह है। वे मानते हैं कि अगर बांग्लादेश से आए अल्पसंख्यकों को नागरिकता मिली तो उनके राज्य के संसाधन बढ़ जाएँगे। एक बड़ा वर्ग ये भी कहता है कि पूर्वोत्तर के मूल लोगों के सामने पहचान और आजीविका का संकट पैदा हो जाएगा। पूर्वोत्तर के मूल निवासी यानी वहाँ बसे आदिवासी लोग सीएए के विरोध में हैं। इन राज्यों में अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा शामिल हैं। इन सातों राज्य के मूल लोग सजातीय हैं। इनका खान पान और कल्चर काफी हद तक मिलता है, लेकिन कुछ दशकों से यहाँ दूसरे देशों के अल्पसंख्यक समुदाय भी आकर बसने लगे हैं। खासकर बांग्लादेश और पाकिस्तान के अल्पसंख्यक बंगाली यहाँ आने लगे हैं। सीएए लागू करना बीजेपी की प्रतिबद्धता में शामिल है। बंगाल के बनगांव में बीजेपी सांसद शांतनु ठाकुर ने वही बात दोहराई है जो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने अपने सीएए को लेकर बयान में कही थी। पिछले साल दिसंबर में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा था कि बीजेपी के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार सीएए लागू करेगी और इसे कोई भी रोक नहीं सकता। शाह की इस टिप्पणी को तृणमूल कांग्रेस सुप्रीमो और पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी पर निशाना माना गया, जो सीएए का जबरदस्त विरोध कर रही है। शाह ने कोलकाता में एक रैली में घुसपैठ, भ्रष्टाचार, राजनीति, हिंसा और तुष्टिकरण के मुद्दों पर ममता बनर्जी के खिलाफ तीखे हमले किए थे और लोगों से टीएमसी की सरकार को बंगाल से हटाने और 2026 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी को जिताने की अपील की थी। सीएए को लागू करने का वादा पश्चिम बंगाल में पिछले लोकसभा और विधानसभा चुनावों में भाजपा का एक प्रमुख चुनावी मुद्दा था। अब देखना होगा कि आगे क्या देखने को मिलता है। कच्चा चिट्ठा में फिलहाल के लिए बस इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।